जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दो महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा। सबसे पहली जानकारी मैं आपको दूंगा दिवाली बोनस और D.A Arrear की घोषणा को लेके। जी हां दोस्तों, एक लैटर लिखा गया है जो काफी महत्वपूर्ण है आपके लिए, अगर आप दिवाली बोनस लेना चाहते हैं या फिर D.A Arrear का एरियर लेना चाहते हैं। ये दोस्तों पूरा लैटर है, ये मैं आपको समझाऊंगा। दूसरी जानकारी मैं आपको दूंगा दोस्तों, Sparsh पीसीडी की तरफ से एक मैसेज दिया जा रहा है पेंशनर के फोन पर। अब काफी पेंशनर्स उस मैसेज से परेशान हैं, वो समझ नहीं पा रहे कि ये मैसेज क्यों दिया जा रहा है और एक्चुअल में ये मैसेज है क्या। तो दोस्तों पूरी कहानी मैं आपको समझाऊंगा इस मैसेज की, और कुछ पेंशनर ने इस मैसेज से जुड़े कुछ सवाल पूछे हैं, ये भी मैं आपको समझाऊंगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखेगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारी अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। दोस्तों सबसे पहला लैटर है केंद्रीय सरकारी कर्मचारी एवं श्रमिक परिसंघ का, और दोस्तों ये लैटर लिखा गया है 30 सितंबर 2024 को, और ये लैटर भेजा गया है हमारी वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण जी को। जी हाँ दोस्तों, और ये लैटर इसलिए भेजा है ताकि भारत सरकार जल्द से जल्द दिवाली बोनस की घोषणा करे, उस पर लैटर निकाले। जैसा आपको पता है हर एक साल दिवाली से पहले एक लैटर निकाला जाता है, कर्मचारियों को दिवाली बोनस दिया जाता है। तो दोस्तों उसके संबंध में ये लैटर लिखा गया है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी को। और दोस्तों D.A Arrear का जो एरियर है उसके संबंध में भी ये लैटर लिखा गया है। दोस्तों इसमें लिखा गया है, थोड़ी सी चीजें मैं आपको समझा देता हूं। मैं आपका ध्यान 1/7/2024 से D.A Arrear की दे किस्त की घोषणा ना करने की और आकर्षित करना चाहूंगा। जैसा आपको पता है भारत सरकार ने अभी तक जुलाई से बढ़ने वाले D.A Arrear की घोषणा नहीं करी है। वैसे दोस्तों ये घोषणा सितंबर के लास्ट तक हो जाती थी, ऐसा इसमें लिखा हुआ है, लेकिन अक्टूबर चल पड़ा है, अभी तक भारत सरकार ने D.A Arrear की घोषणा नहीं करी है। तो दोस्तों इसमें बताया गया है कि दिवाली से पहले D.A Arrear की घोषणा करी जाए, बल्कि जो D.A Arrear का एरियर है वो भी दिया जाए, जैसे कि दोस्तों पहले सालों में मिला था। दोस्तों इसमें बताया कि जो पहले घोषित हुआ था D.A Arrear, यानी पिछले साल जुलाई से बढ़ने वाला, वो भी दोस्तों सितंबर के लास्ट तक मिल गया था, और फिर दोस्तों जो उसका एरियर है वो अक्टूबर के आसपास देखने को मिला था, ऐसा इसमें बताया गया। तो दोस्तों अब इतनी देरी क्यों हो रही है जुलाई से बढ़ने वाले D.A Arrear को लेके? तो दोस्तों साफ इसमें बताया कि दिवाली से पहले और जल्द से जल्द अक्टूबर में D.A Arrear की घोषणा की जाए। जी हां दोस्तों, और जो उसका एरियर है 3 महीने का, जुलाई का, अगस्त का और सितंबर का, वो भी अक्टूबर में ही दिया जाए, वो भी दिवाली से पहले, क्योंकि दोस्तों पैसे की हर एक को जरूरत पड़ती है। अगर दिवाली से पहले दिवाली बोनस मिल जाए या फिर डीआर का एरियर मिल जाए तो ये बहुत अच्छी बात होती है पेंशनर के लिए। हालांकि दोस्तों ये जो बोनस है ये सिर्फ कर्मचारियों को मिलता है जो सर्विंग में है, पेंशनर को बोनस नहीं दिया जाता है क्योंकि पेंशनर लेते हैं pension. इस वजह से सरकार ने कहा है कि सिर्फ जो बोनस है वो सिर्फ सरकारी कर्मचारियों को मिलेगा जो अभी सर्विंग में है। तो दोस्तों ऐसी एक तो बोनस जल्दी से जल्द लागू किया जाए, मतलब इसका लैटर निकाला जाए भारत सरकार के द्वारा, और दोस्तों जो डीएडीआर की घोषणा है वो भी जल्दी किया जाए, उसका भी लैटर फटाफट निकाला जाए ताकि दिवाली से पहले पेंशनर्स को या फिर सरकारी कर्मचारियों को कुछ मिल जाए। जो डीएडीआर का एरियर है वो पेंशनर्स को मिल जाए, सरकारी कर्मचारियों को मिल जाए, और जो दिवाली बोनस है वो मिल जाए सरकारी कर्मचारियों को जो सर्विंग में है। ऐसा दोस्तों ये लैटर पूरा लिखा गया है। देखते हैं दोस्तों, चाहे वो वित्त मंत्री जी हो, चाहे वो मोदी जी हो या फिर भारत सरकार हो, वो कब इस पे लैटर निकालती है दिवाली बोनस पे और डीएडीआर की कब घोषणा होती है जुलाई से बढ़ने वाले। तिरपन परसेंट आपका डीएडीआर बढ़ेगा। फिर दोस्तों एक और जानकारी है, अब मैं बताऊंगा आपको मैसेज जो Sparsh पीसीडीए द्वारा दिया जा रहा है आपके फोन पर। अब काफी पेंशनर्स इस मैसेज को लेकर परेशान है, उन्हें समझ नहीं आ रहा कि ये एक्चुअली मैसेज है क्या, और ज्यादातर पेंशनर समझ गए हैं इस मैसेज को, वो पूछ ही नहीं रहे हैं। दोस्तों इस मैसेज में लिखा है, डियर आपका name, your current pension is more beneficial than pension under OROP with effect from एक जुलाई 2024। यानी जो आप pension ले रहे हैं, पुरानी pension ले रहे हैं, वही आपकी कंटिन्यू चलेगी क्योंकि OROP 3 में आपकी कोई pension नहीं बढ़ी है। दोस्तों ये मैसेज उनके लिए है जिनकी OROP 3 में pension नहीं बढ़ी है, यानी जिनकी pension प्रोटेक्ट कर दी गई है, जो पहले से वो pension ले रहे हैं वही वो कंटिन्यू लेंगे। तो ये मैसेज आपको इसलिए दिया जा रहा है ताकि आप भरोसे में ना रहें कि आपको OROP 3 का कुछ मिलेगा। इस वजह से दोस्तों ये मैसेज दिया जा रहा है उन पेंशनर को जिनकी OROP 3 में कोई pension नहीं बढ़ी, कुछ भी इंक्रीज नहीं हुआ, ताकि वो समझ जाएं कि हमें कुछ नहीं मिलने वाला। ये पीसीडीए Sparsh ने ये कंफर्म कर दिया ये मैसेज देकर। हालांकि पेंशनर को पता है कि हमें OROP 3 में कुछ नहीं मिला, हमारी pension नहीं बढ़ी। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, कुछ पेंशनर की बात कर रहा हूं। जैसा आपको पता है कि कुछ पेंशनर की pension नहीं बढ़ी, जिसमें कुछ नायब सूबेदार भी हो गए, जेसीओज भी हो गए, ऑनरी लेफ्टिनेंट, ऑनरी कैप्टन भी हो गए, मतलब जिनकी नहीं बढ़ी। तो दोस्तों ये मैसेज इसलिए दिया गया है कि जो आपकी pension है, जो आप पहले से ले रहे हो, वही कंटिन्यू चलेगी। 1 जुलाई 2024 से जो pension रिवाइज हुई है OROP 3 की, उससे ज्यादा pension आप पहले से ले रहे हो, तो इस वजह से जो आपकी पुरानी pension है वही कंटिन्यू आगे चलेगी। अब दोस्तों ये मैसेज आपने समझ लिया। एक और चीज दोस्तों मैं आपको समझाऊंगा। काफी पेंशनर कह रहे हैं कि सर इस मैसेज से कहीं हमारी pension तो वापस नहीं हो जाएगी जो सितंबर की हमारे खाते में pension आई है। बिल्कुल नहीं दोस्तों, जो एक बार आपको pension मिल गई वो वापस कभी नहीं होती है। इस मैसेज का मतलब मैंने आपको समझा दिया कि जो आप pension ले रहे हो पहले वही आपकी कंटिन्यू चलेगी, क्योंकि OROP 3 में आपकी नहीं बढ़ी है। दोस्तों ये मैसेज हर एक पेंशनर को पहुंच गया। अभी कुछ पेंशनर है जिनको नहीं मिला। अब दोस्तों ये मैसेज उनको भी दे दिया गया जिनकी OROP 3 में pension बढ़ी है, यानी कुछ गलत मैसेज ट्रिगर्ड हो गए आपके फोन पर। अब दोस्तों जिनकी pension बढ़ी है OROP 3 में, अब पेंशनर्स वो समझने लगे कहीं हमारी pension दोबारा वापस तो नहीं ले ली जाएगी, या फिर हमारी pension पता नहीं आगे सही आए या ना आए, इस मैसेज को देखकर। दोस्तों पीसीडी Sparsh की कुछ गलतियां थी इस मैसेज को लेकर। यह मैसेज सिर्फ उन्हीं को भेजना था जिनकी OROP 3 में pension नहीं बढ़ी है, उनके पास ही जाने थे, लेकिन गलती से उन पेंशनर के पास भी आ गए, उन फैमिली पेंशनर के पास भी आ गए जिनकी OROP 3 में pension बढ़ी थी। तो दोस्तों जिनकी भी OROP 3 में pension बढ़ी है या फिर आपको एरियर मिल चुका है, अगर आपके पास ये मैसेज आ गए तो आपको इस मैसेज को करना है इग्नोर। इस मैसेज का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि भैया आपकी pension तो बढ़ गई OROP 3 में, अब ये मैसेज देने का क्या मतलब है? आप पुरानी pension थोड़ी लेंगे, अब तो आपकी OROP 3 के अनुसार बनेगी pension. सितंबर की आपको मिल गई बढ़ी हुई, आपको एरियर भी मिल गया, तो आगे अब आपकी बढ़ी हुई चलेगी pension. तो दोस्तों इस मैसेज को आप इग्नोर कर सकते हैं अगर आपकी OROP 3 में pension बढ़ी है। जैसा मैंने आपको बताया कि कुछ गलतियों के कारण यहाँ पे मैसेज छोड़े गए हैं आपके पास भी जिनकी pension बढ़ी है OROP 3 में। तो दोस्तों आपको घबराने की जरूरत नहीं है, अगर गलती से आपके पास मैसेज आ गए तो आप उसे डिलीट कर सकते हैं या फिर इग्नोर कर सकते हैं। हालांकि ये मैसेज सिर्फ उनके लिए था, उन्हें बताने के लिए जिनकी pension नहीं बढ़ी है OROP 3 में, यानी वो पुरानी ही अपनी कंटिन्यू pension लेंगे आगे, उनकी pension प्रोटेक्ट है। अब दोस्तों एक मैसेज मेरे पास आया था, sir I have received message from Sparsh that your current pension is more beneficial than pension. जैसा आपको पता है ये मैसेज पेंशनर के पास पहुंचा है। अब दोस्तों इसमें एक रैंक है सूबेदार मेजर ऑनरी लेफ्टिनेंट, इनकी टोटल सर्विस थी 32 साल 10 महीने। Pension credited in my account as per OROP 2। जैसा आपको पता है ऑनरी लेफ्टिनेंट की pension जो सितंबर की आई वो इकतालीस दो सौ के हिसाब से आ गई है, गलत pension उनको मिल गई है, बल्कि मिलनी चाहिए थी छियालीस तीन सौ के हिसाब से। ये लिख रहे हैं कि इक्यावन सौ रुपए का डिफरेंस है, यानी इकतालीस दो सौ और छियालीस तीन सौ के बीच का डिफरेंस इक्यावन सौ रुपए का यहाँ पे लॉस हो रहा है ऑनरी लेफ्टिनेंट को। फिर दोस्तों उन्होंने लिखा corrigendum PPO of OROP 3 is not yet received. जी हाँ दोस्तों, अभी तक इनका कॉरिजेंडम पीपीओ भी नहीं बना है, ऐसा ये लिख रहे हैं। अब ये पूछ रहे हैं हम क्या करें। दोस्तों इनके पास ही मैसेज आ गया है, इनके पास ही मैसेज आ गया है यही वाला कि आपकी जो pension है वो मोर बेनिफिशियल है। तो दोस्तों इस मैसेज को ये इग्नोर करेंगे क्योंकि OROP 3 में इनको मिलेगी pension छियालीस तीन सौ, छियालीस तीन सौ मिलेगी। इस मैसेज को ये इग्नोर करेंगे। एक बार दोस्तों ये अपना कॉरिजेंडम पीपीओ ठीक कराएंगे क्योंकि इनको OROP 2 की pension मिल गई इकतालीस दो सौ। और दोस्तों कई पेंशनर का कॉरिजेंडम पीपीओ इशू भी हो गया है ऑनरी लेफ्टिनेंट का। सबसे पहले दोस्तों ये अपना कॉरिजेंडम पीपीओ ठीक कराएंगे। जब इनका कॉरिजेंडम पीपीओ ठीक हो जाएगा छियालीस तीन सौ के हिसाब से, फिर दोस्तों इनको अक्टूबर की pension सही मिलेगी छियालीस तीन सौ के हिसाब से, और जो गलत pension इनको मिली सितंबर की और जो बढ़ी हुई pension मिलेगी उसी के डिफरेंस से इनको आगे एरियर दे दिया जाएगा, या तो अक्टूबर की pension में एडजस्ट कर दिया जाएगा।
तो इनको भी घबराने की जरूरत नहीं है। फिर दोस्तों कुछ पेंशनर ने पीसीडीए Sparsh से भी बात करी थी, तो उन्होंने बताया कि आपके कॉरिजेंडम पीपीओ ठीक होंगे, आप रिक्वेस्ट डालिए, कॉरिजेंडम पीपीओ आपके ठीक होंगे, उसके हिसाब से आपको अगले महीने बढ़ी हुई Pension मिलेगी और आपका एरियर एडजस्ट कर दिया जाएगा। यही दोस्तों इसमें लिखा हुआ है। कुछ पेंशनर शिकायत डाल रहे थे और लगभग दोस्तों 10 से 15 दिन का यहाँ पे टाइम दिया है पीसीडीए Sparsh ने, 10 से 15 दिन का, कि 10 से 15 दिन में आपके नए कॉरिजेंडम पीपीओ इशू हो जाएंगे, यानी जो गलतियां थी उसको हटा दिया जाएगा और छियालीस तीन सौ के हिसाब से आपका कॉरिजेंडम पीपीओ बनेगा और उसी के हिसाब से आपको आगे पेमेंट होगा। तो दोस्तों मैंने आपको समझा दिया कि जो ये मैसेज आया इससे आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ये उनके लिए मैसेज था जिनकी Pension नहीं बढ़ी OROP 3 में, उनके लिए ये मैसेज था, या फिर वो OROP 3 के दायरे से बाहर हो गए, शायद उनके पास भी आया वो मैसेज। लेकिन दोस्तों कुछ टेक्निकल गलतियां थी, इस वजह से ये आपके पास ही मैसेज आ गया जिनकी Pension OROP 3 में बढ़ी है। और दोस्तों एक और चीज, जिनके भी पीपीओ में कुछ गलतियां हैं उस वजह से भी दोस्तों हो सकता है कि कुछ मैसेज ट्रिगर्ड हो गए। कुछ दोस्तों पीपीओ में यहाँ पे गलतियां बताई हैं, खुद ही यहाँ पे दोस्तों Sparsh पीसीडीए बता रहा है कि कुछ गलतियां हैं पीपीओ में, इस वजह से हो सकता है कि आपको शायद गलत एरियर मिल गया हो या फिर कोई गलत Pension मिल गई हो, तो आपके शिकायत पर कॉरिजेंडम पीपीओ आपके ठीक किए जाएंगे, उसी के बेस पर आपको आगे पेमेंट होगा। तो दोस्तों बस यही जानकारी थी जो मैंने आपको समझाई है। एक बार फिर समझा रहा हूं, जिनकी Pension बढ़ गई है OROP 3 में एरियर मिल गया है, अगर उनके पास ही मैसेज आ गया ये वाला, तो आपकी कोई Pension वापस नहीं होगी, ना ही आपका कोई एरियर वापस होगा। आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इस मैसेज को आप डिलीट कर दें अपने फोन से जिनकी भी Pension बढ़ गई है OROP 3 में, या फिर इस मैसेज को आप इग्नोर भी कर सकते हैं। जिनकी Pension नहीं बढ़ी OROP 3 में, उनके लिए यह मैसेज था कि आप वही कंटिन्यू Pension लेंगे जो आप पुरानी ले रहे हैं, क्योंकि 1 जुलाई 2024 से जो भी Pension दी है OROP 3 में वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं है, नहीं है, नहीं है। और कुछ दोस्तों पूछना हो तो आप नीचे comment कर सकते हैं। बस यही जानकारी मैं आपके सामने लेकर आया था। वीडियो को आप शेयर करिए, अपने ग्रुप में शेयर करिए, क्योंकि ऑथेंटिक जानकारियां, सही जानकारियां आपको मिलती रहती हैं लेटरों के बेस पर, डॉक्यूमेंट के बेस पर। चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को मैं यहीं खत्म करता हूं। Thank you so much.